हेलो फ्रेंड्स, आज हम छोटे बच्चे के लिए एक nappy बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने एक पैटर्न कट कर लिया है, जिसकी लंबाई मैंने 12 इंच रखी है और चौड़ाई 8 इंच रखी है। तो आप देखते रहना कि कैसे मैंने इसको कट किया है। तो 12 इंच लंबा और 8 इंच चौड़ाई रख के हमने ये पैटर्न शेप हमने ये दे ली है। अब कपड़े के ऊपर जो पैटर्न हमने कट किया है ना, कपड़े के ऊपर रख के, डबल कपड़ा रख के उस पर हम ये कटिंग कर लेंगे। और मैंने ये डबल कपड़ा रखा है और बीच में हम एक छोटा सा पीस लगा लेंगे कपड़े का। तो इसको अब हम सिलाई लगा सिलाई लगा लेंगे। एक साइड से थोड़ा सा मैं इसको ओपन रखूँगी और बाकी सारे सिलाई लगा के छोटे छोटे कट लगा लेंगे और इसको उल्टा लेंगे। तो बहुत ही आसान है ये बनाना, बच्चों का nappy या डायपर कुछ भी कह लो। तो ये जो मैंने चौरस पीस एक कट किया था ना, अब बीच में मैं इसको डाल दूँगी और ऊपर से सिलाई लगा दूँगी। यहाँ सेंटर में हमने एक पीस कट करके इसके बीच में डाल लेना है। यहाँ से मैं इसको सिलाई लगा दूँगी, सिलाई से अटैच कर दूँगी। अब हमने जो यहाँ से ओपन रखा था ना ऊपर वाली साइड से, अब मैं थोड़ा सा प्रेस कर लूँगी, थोड़ी इसकी शेप अच्छे से आ जाए, फिनिशिंग हो जाए। अब एक इसको बांधने के लिए मैं डोरी बना लूँगी। तो ये सिंपल सी डोरी हमने सीधी बनानी है। अगर आप उरे पट्टी उरे बनाना चाहते हो, उरे भी लगा, भी लगा सकते हो। तो मैंने सीधी पट्टी लगाई है। अब जहाँ से हमने ओपन रखा था ना ऊपर वाली साइड से, एक पट्टी हमने एक कोने पे लगा देनी है और दूसरी पट्टी दूसरे कोने पे लगा देंगे। तो बहुत ही आसान है ये बच्चों के लिए nappy बनाना, nappy या डायपर जो भी कह सकते हो इसे आप, डायपर भी बोल सकते हो। और ऊपर से मैं एक सिलाई लगा दूंगी जिसके साथ कि इसकी फिनिशिंग आ जाए अच्छे से। तो ये पाँच मिनट में बनाना वा, बनाने वाला है ये जो भी हम डायपर nappy बना रहे हैं, बहुत ही जल्दी बन जाता है और बहुत ही आसान है बच्चों के लिए। अगर आप अपने हाथों से बनाना चाहते हो ना तो बहुत अच्छा रहता है ये कॉटन का। अब हम इस साइड को ऐसे दो लूप्स जो है ना इस साइड को लगा देंगे, नीचे वाली साइड को, जहाँ से कि हम बाद में इसको डोरी को बांधेंगे। ऐसे लगा के ऊपर को हम इनको उल्टा लेंगे। तो आप ध्यान से देखना कि कैसे मैंने इसे बनाया है और आप भी अपने छोटे बच्चों के लिए ऐसे घर पर nappy बना सकते हो।
तो ये हमारे बन के तैयार हो गई। अब ये जो हमने दो नीचे को लूप्स लगाए हैं ना, इसमें से ये डोरी को निकाल के, इससे हम डोरी को निकाल के यहाँ से बांध लेंगे। और यहाँ मैं डोरी को आगे कपड़े का एक टसल बना के लगा दूँगी। ये देखो, ऐसे मैंने इसको बना के लगा दिया। ऐसे दोनों में डाल के डोरी को और ऐसे बांध देंगे। तो देखा कितना आसान था, कितना आसान है ये nappy बनाना बच्चों के लिए। न्यू बॉर्न बेबी के लिए बहुत ही अच्छा रहता है ये। ऐसे हम इसको बांध लेंगे बस। तो ये हमारा तैयार हो गया। तो हम दो तरह के बनाएंगे। एक ये मैंने चौरस पीस कट कर लिया है, बारह बाई बारह का मैंने कट किया है। तो ये भी बनाना बहुत ही आसान है। दो तरीक़ों से मैंने आपको बताया है। एक वो वाला तरीका जो पहले बताया था वो भी बहुत अच्छा लगता है और ये तो बहुत ही आसान है। बस हमने क्या करना है, चौरस पीस कट करके और उसको फोल्ड करके पहले हमने डोरी बना लेनी है। जो बांधने के लिए डोरी होती है ना, पहले डोरी बना लेंगे हम। और बस तीन सिलाइयाँ लगेंगी इसमें और ये डायपर जो है बन के तैयार हो जाएगा। तो दो डोरियाँ हमने कट कर ली है। ऐसे हमने देखो कपड़ा रखना है तिरछा और यहाँ पे एक डोरी अंदर की साइड को रख के और यहाँ से डोरी लगा के और यहाँ पे सेंटर में हमने एक लूप लगाना है जिसमें कि हमने डोरी को बाद में बांधना है इसमें पिरो के। तो अंदर की साइड को लूप को रख के ऐसे थोड़ी सी जगह हम छोड़ेंगे ना जहाँ, क्योंकि हमने उल्टाना है इसको बाद में। तो जहाँ से मैंने थोड़ा सा ओपन रखा था वहाँ से हम इसको उल्टा लेंगे। और ये देखो बहुत ही जल्दी हमारी ये बच्चे के लिए जो nappy होती है बहुत जल्दी बन के तैयार होगी, पाँच मिनट में बन जाती है। और जहाँ से हमने ओपन रखा था उसको बाद में स्टिच कर दिया। और इसको भी मैं डोरी पे, जहाँ पे डोरी है ना, इस पे टसल लगा दूँगी, जैसे दूसरे पे मैंने लगाए थे ना, ऐसे ही कपड़े के मैं इस पे भी टसल लगा दूँगी। और ये हमारे बच्चों के लिए जो है ना, न्यू बॉर्न बेबी के लिए nappy बन के तैयार हो गई। तो दो तरह से मैंने बनाई बताई आपको, तो दोनों ही बहुत ही आसान है। तो फ्रेंड्स आप बताना आपको कैसा लगा ये वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।